Hello friends, welcome to our YouTube channel. Friends, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसलिए इसको ध्यान से देखिएगा। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे जो SBI Clerk की लास्ट डेट है उसके बारे में, और उसकी लास्ट डेट ये आज ही है, जैसा कि आप जानते भी हैं। उसके बाद हम बात करेंगे फ़ोटो, सिग्नेचर, थंब और सेल्फ डिक्लेरेशन के बारे में। इनके बारे में बात क्यों की जा रही है? इनके बारे में बात इसलिए की जा रही है, हम ये देखेंगे कि ये सब चीज़ें आपने जो फॉर्म फिलअप किया हुआ है वो आपने फॉर्म सही फिल किया है या फिर गलत फिल किया है, क्योंकि अगर फॉर्म गलत हो गया तो आपका फॉर्म अगर रिजेक्ट हो गया तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे लास्ट डेट के बारे में। तो जो इसकी लास्ट डेट थी पहले सेवनटीन्थ ऑफ मई थी, जो कि अब बढ़ाई कितनी कर दी गई है, ट्वेंटी ऑफ मई। ठीक है, मतलब आज इसकी लास्ट डेट है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे इसके बाद हम क्या करेंगे, मैं आपको लेके चलता हूँ इसके बाद कि फ़ोटो और सिग्नेचर आपका कैसा होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम आए हुए हैं नोटिफिकेशन पे। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि आपको क्या करना है कि सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आपके फ़ोटो का जो बैकग्राउंड होना चाहिए वो लाइट कलर्ड होना चाहिए, प्रेफरेबली वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। बाकी आप सब कुछ इसमें जानते ही हैं। Then अगर मैं सिग्नेचर की बात करूं तो सिग्नेचर जो करने हैं आपको वो केवल ब्लैक इंक पेन से करने हैं। अगर आपने ब्लू से कर दिए हैं तो आप क्या कीजिएगा, मैं आपको बताऊंगा अभी आगे कि आपको क्या करना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको जो है मैं दिखाता हूँ। अब अब बात करते हैं हम सेल्फ डिक्लेरेशन की। सेल्फ डिक्लेरेशन जो है इस बार नया है, पहले जो था पहले पुराना था। अगर आपने पुराने को लेकर ही फॉर्म फिलअप कर दिया है तो बिल्कुल चांसेस हैं कि आपका जो फॉर्म है वो कैंसिल हो जाएगा, मतलब रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि एसबीआई ने नोटिफिकेशन में ये हैंड डिक्लेरेशन जो दिया हुआ है बिल्कुल नया दिया हुआ है, तो आपके इसी के अकॉर्डिंग फॉर्म फिलअप करना था। अगर आपने नहीं किया है तो आपको क्या करना है मैं आपको बताऊंगा अभी यहाँ पे। उसके बाद हम बात करेंगे लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन की। जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है यहाँ पे जो है ये भी आपको केवल लेफ्ट थंब का लगाना है, गलती से राइट थंब का नहीं लगाना, मतलब लेफ्ट हैंड का। ठीक है, और ये तो आप ब्लू या ब्लैक कैसे भी कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या। अगर गलती से आपका ये फॉर्म ये फिल हो गया या कोई भी जो जानकारी है आपने फॉर्म में गलत दे दी है और आपने सबमिट कर दिया है, तो आज आपके पास मौका है, आपके पास एक दिन का और मौका है, आप उस फॉर्म को दोबारा फिल कीजिए तो आपकी सारी समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी। इससे क्या होगा कि आप भी कॉन्फिडेंट रहेंगे और आपको तैयारी करने में भी आनंद आएगा। ठीक है दोस्तों।